हिंदू के प्राजीन और पवेत्र साथ नगरियों में से पुरी उडिसा राज्य के समुद्री तर पर बसा है जगनाथ मंदिर विश्णू के आठमे अवतार श्री कृष्ण को समर्पित है पुराणों में इसे धर्ती का वेकुंट खा गया है और ये भगवान विश्णू के चार धामों में से एक है राजा इंद्रद्युम्न मालवा का राजा था जिनके पिता का नाम भारत और माता का नाम सुमती था एक रात भगवान विश्णू ने उनको अपने सपने में दर्शन दिये और कहा निलांचल परवत की एक गुफा में मेरी एक मूर्ती है जिसे नील माधव कहते हैं तुम एक मंदिर बनवा कर उसमें मेरी ये मूर्ती स्थापित कर दो राजा ने अपने सेवकों को निलांचल परवत की खोच में भेजा उसमें से एक था ब्राह्मन विद्यापती विद्यापती ने सुन रखा था कि सवर कवीले के लो नील मादव की पूजा करते हैं और उन्होंने अपने देवता की इस मूर्ती को निलांचल परवत की गुफा में छुपा रखा है वे यह भी जानता था कि सवर कवीले का मुखिया विश्व वसू नील मादव का उपासक है और उसी ने मूर्ती को गुफा में छुपा रखा है चतुर विद्यापती ने मुखिया की बेटी से विवा कर लिया आखिर में बेह पत्नी के जर्ये नील मादव की गुफा तक पहुँचने में सफल हो गया उसने मूर्ती चुरा ली और राजा को लाकर दे दी विश्व वसू अपने आराध्य देव की मूर्ती चूरी होने से बहुत दुखी हुआ अपने भक्त के दुख से भागवान भी दुखी हो गए भागवान गुफा में लोट आए लेकिन साथ ही राजा इंद्रद्युम्ज से वादा किया कि वो एक दिन उनके पास जरूर लोटेंगे बशर्ते की वो एक दिन उनके लिए विशाल मंदिर बनवा दे राजा ने मंदिर बनवा दिया और भागवान विश्णू से मंदिर में विराजमान होने के लिए कहा भागवान ने कहा कि तुम मेरी मूर्ती बनाने के लिए समुद्र में तैर रहा पेड़ का बड़ा टुकड़ा उठा कर लाओ जो द्वारी का से समुदर में तैर कर पूरी आ रहा है राजा के सेवकों ने उस पेड़ के टुकड़े को ढूंड लिया लेकिन सब लोग मिलकर भी उस पेड़ को उठा नहीं पाए तब राजा को समझ में आ गया कि नील माधव के अनन्य भक्त सवर कवीले के मुखिया विश्व वसू की ही सहायता लिनी पड़ेगी सब उस वक्त हैरान रहे गए जब विश्व वसू भारी भरकम लकड़ी को उठा कर मंदिर तक ले आए अब भारी थी लकड़ी से भगवान की मूर्ती गड़ने की राजा के कारीगरोंने लाख कोशिश की लेकिन कोई भी लकड़ी में एक छेनी तक नहीं लगा सका अब तीनों लोग के कुशल कारीगर भगवान विश्व कर्मा एक भूड़े व्यक्ती का रूप धर कर आए उन्होंने राजा को कहा कि वे नील माधव की मूर्ती बना सकते हैं लेकिन साथ ही उन्होंने अपनी शर्ट भी रखी कि 21 दिन में मूर्ती बनाएंगे और अकेले में बनाएंगे कोई उनको बनाते हुए देखेगा नहीं उनकी यह शर्ट मान ली गई लोगों को आरी, छेनी और हतोरी की आवाजे आती रहे राजा इंद्रद्युमन की रानी गुंडिचा अपने आपको रोक नहीं पाई वे दर्वाजे के पास गई तो उसमें कोई आवाज सुनाई नहीं दी वे घबरा गई उसे लगा बुड़कारिगर मर गया है उसे राजा को इसकी सूचना दी, अंदर से कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही थी तो राजा को भी ऐसा ही लगा सभी शर्तों और चेतावनियों को दरकिनार करते हुए राजा ने कमरे का दर्वाजा खोलने का आदेश दिया जैसे ही कवरा खोला गया तो बुड़ा वैक्ती गायब हो गया और उसमें से तीन अधूरी मूर्तियां पड़ी हुई मिली भगवान नील माधव और उनके भाई के छोटे छोटे हाथ बने थे लेकिन उनकी टांगे नहीं जबकि सुभद्रा जी के हाथ पैर बनाई ही नहीं गए थे अब से लेकर आज तक तीनों भाई भेन इसी रूप में विद्धेमान है इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इने पहुँचा कर तर्मला प्राप्त कर सकें